हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल Aadharshila Classes में। आज हम लोग क्लास टेंथ के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को देखेंगे, जो कि एकदम इम्पोर्टेंट होंगे। इसमें हम लोग पैंतीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखेंगे। तो आप लोग अपने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को देखने के लिए कॉपी कलम लेके बैठ जाइए। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन हम लोगों का है, यदि ए और बी अभाज्य संख्याएँ हैं तो ए और बी का लॉसो है। एक नंबर क्वेश्चन कह रहा है, यदि ए और बी अभाज्य संख्याएँ हैं तो ए और बी का लॉसो है। तो ऑप्शन नंबर ए में है ए, ऑप्शन बी में है बी, ऑप्शन सी में है ए बी और ऑप्शन डी में है ए बटा बी। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर दूसरे के तरफ। क्वेश्चन नंबर दूसरा कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन अभाज्य संख्या है? निम्नलिखित में से कौन अभाज्य संख्याएँ हैं? ऑप्शन ए पंद्रह, ऑप्शन बी तेईस, ऑप्शन सी बारह और ऑप्शन डी पचहत्तर। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीन की तरफ। को हमारा क्वेश्चन नंबर तीन कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन परिमेय संख्या है? निम्नलिखित में से कौन परिमेय संख्या है? ऑप्शन ए दो माइनस रूट तीन, ऑप्शन बी रूट पाँच, ऑप्शन सी दो रूट तीन बटा रूट तीन, ऑप्शन डी रूट छः। अब चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर छः के तरफ। क्वेश्चन नंबर छः कह रहा है, यदि पैंसठ तथा एक सौ सत्रह का मौस पैंसठ एम माइनस एक सौ सत्रह का के रूप में है तो एम का मान है। यदि पैंसठ तथा एक सौ सत्रह का मौस पैंसठ एम माइनस एक सौ सत्रह के रूप में है तो एम का मान है। ऑप्शन ए है एक, ऑप्शन बी है दो, ऑप्शन सी है तीन, ऑप्शन डी है चार। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच की तरफ। क्वेश्चन नंबर पाँच कह रहा है, दो, दस और बीस के लॉसों और मौसों का अनुपात है। दो, दस और बीस के लॉसों और मौसों का अनुपात पूछ रहा है। तो ऑप्शन नंबर ए में है एक बटा दस, ऑप्शन बी में है, सॉरी ऑप्शन ए में है एक अनुपात दस, ऑप्शन बी में है दस अनुपात एक, ऑप्शन सी में है चार अनुपात तीन, ऑप्शन डी में है ग्यारह अनुपात एक। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर छः के तरफ। क्वेश्चन नंबर छः कह रहा है, सबसे छोटी भाज्य संख्या और, और छोटी अभाज्य संख्या का मौसम कितना होगा? सबसे छोटी भाज्य संख्या और छोटी अभाज्य संख्या का मौसम कितना होगा? ऑप्शन ए में है एक, ऑप्शन बी में है दो, ऑप्शन सी में है चार और ऑप्शन डी में है इनमें से कोई नहीं।
अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर सात की तरफ। हम लोग का क्वेश्चन नंबर सात कह रहा है, दो लगातार संख्याओं का मौसो है। दो लगातार संख्याओं का मौसो है। ऑप्शन ए में है जीरो, ऑप्शन बी में है एक, ऑप्शन सी में है दो, ऑप्शन डी में है चार। सात नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि दो लगातार संख्याओं का मौसो है। ऑप्शन ए में जीरो, ऑप्शन बी में एक, ऑप्शन सी में दो और ऑप्शन डी में चार। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर आठ की तरफ। हम लोग का क्वेश्चन नंबर आठ कह रहा है पाँच हज़ार पाँच के कितने अभाज्य गुणनखंड है। फाइव थाउजेंड फाइव के कितने अभाज्य गुणनखंड है। ऑप्शन ए में है दो, ऑप्शन बी में है चार, ऑप्शन सी में है छः और ऑप्शन डी में है सात। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर नौ की तरफ। कितने दो अंकों की संख्या तीन से विभाज्य है। क्वेश्चन नंबर नौ कह रहा है कि कितने दो अंकों की संख्या तीन से विभाज्य है। ऑप्शन नंबर ए है पच्चीस, ऑप्शन नंबर बी है तीस, ऑप्शन नंबर सी है सत्ताईस, ऑप्शन नंबर डी है छत्तीस। ये भी बहुत इजी क्वेश्चन है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर दस की तरफ। क्वेश्चन नंबर दस कह रहा है दो संख्याओं का गुणनफल आठ हज़ार छः सौ सत्तर है और उसका मौसो एक सौ सत्रह है तो उनका लॉसो होगा। दो संख्याओं का गुणनफल आठ हज़ार छः सौ सत्तर है और उसका मौसो सत्रह है तो उसका लॉसो होगा। ऑप्शन नंबर ए है एक सौ दो, ऑप्शन नंबर बी है पचासी, ऑप्शन नंबर सी है एक सौ सात, ऑप्शन नंबर डी है पाँच सौ दस। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह की तरफ। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है छः, आठ और बाईस का लॉसो और मौसो का अनुपात है। छः, आठ और बाईस का लॉसो और मौसो का अनुपात है। यहाँ पे छः, आठ और बाईस का लॉसो और मौसो का अनुपात पूछ रहा है, जिसका ऑप्शन में दिया हुआ है एक सौ बत्तीस अनुपात एक, दो अनुपात बाईस, ऑप्शन सी में है आठ अनुपात छः और ऑप्शन डी में है बारह अनुपात तीन। चलते हैं क्वेश्चन नंबर बारह की तरफ। बारह कह रहा है छियानवे का अभाज्य गुणनखंड क्या होगा। क्वेश्चन नंबर बारह कह रहा है कि छियानवे का अभाज्य गुणनखंड क्या होगा। यह भी बहुत इजी क्वेश्चन है। अब चलिए इसके ऑप्शन को देखते हैं। ऑप्शन नंबर ए में है दो का पावर चार गुना तीन का पावर दो, ऑप्शन बी में है दो का पावर तीन गुना तीन का पावर तीन, ऑप्शन सी में है दो का पावर पाँच गुना तीन, ऑप्शन डी में है दो गुना तीन का पावर पाँच। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह की तरफ। क्वेश्चन नंबर तेरह कह रहा है कि जीरो दशमलव तीन तीन के ऊपर रेकरिंग का परिमेय रूप में लघुत्तम रूप क्या है। यहाँ पे हमें संख्या दिया हुआ है और इसका परिमेय रूप में लघुत्तम रूप लिखना है। ऑप्शन नंबर ए में है तीन बटा दस, ऑप्शन बी में है दो बटा नौ, ऑप्शन सी में है एक बटा तीन, ऑप्शन डी में है तीन बटा पाँच।
यह भी बहुत इजी क्वेश्चन है, रिकरिंग वाला, इसको परिमेय संख्या में बदलना है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह की तरफ। क्वेश्चन नंबर चौदह कह रहा है सात प्लस तीन रूट दो है, सात प्लस तीन रूट दो है। ऑप्शन नंबर ए है परिमेय संख्या, ऑप्शन बी है अपरिमेय संख्या, ऑप्शन सी है भिन्न संख्या और लास्ट ऑप्शन डी है पूर्णांक। इसको फिर से रिपीट करेंगे। चौदह नंबर क्वेश्चन कह रहा है सात प्लस तीन रूट दो है। ऑप्शन ए परिमेय संख्या, ऑप्शन बी अपरिमेय संख्या, ऑप्शन सी भिन्न संख्या, ऑप्शन डी पूर्णांक। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह की तरफ। क्वेश्चन नंबर पंद्रह कह रहा है निम्न में से कौन परिमेय संख्या है? निम्न में से कौन परिमेय संख्या है? ऑप्शन नंबर ए है रूट पाँच, ऑप्शन बी है दो रूट तीन, ऑप्शन सी है चार माइनस रूट पाँच और ऑप्शन डी है रूट सोलह। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह की तरफ। क्वेश्चन नंबर सोलह कह रहा है जीरो और पचास के बीच के जीरो और पचास के बीच विषम संख्याओं की संख्या है। जीरो और पचास के बीच विषम संख्याओं की संख्या कितनी है? ऑप्शन ए में है छब्बीस, ऑप्शन बी में है पच्चीस, ऑप्शन सी में है सत्ताईस और ऑप्शन डी में है चौबीस। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह की तरफ। क्वेश्चन नंबर सत्रह कह रहा है पाँच, पंद्रह और बीस के लौसों और मौसों का अनुपात है। कि सत्रह नंबर क्वेश्चन में है पाँच, पंद्रह और बीस के लौसों और मौसों का अनुपात है। ऑप्शन ए में है नौ अनुपात एक, ऑप्शन बी में है चार अनुपात एक, ऑप्शन सी में है ग्यारह अनुपात एक और ऑप्शन डी में है बारह अनुपात एक। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह की तरफ। क्वेश्चन नंबर अठारह में कह रहा है निम्न में कौन अपरिमेय नहीं है? निम्न में कौन अपरिमेय नहीं है? अब देखते हैं ऑप्शन को। ऑप्शन ए में है रूट दस, बी में है रूट चौबीस, सी में है रूट पैंतीस और रूट और ऑप्शन नंबर डी में है रूट एक सौ इक्कीस। ऑप्शन नंबर ए में है रूट दस, ऑप्शन बी में है रूट चौबीस, ऑप्शन सी में है रूट पैंतीस और ऑप्शन डी में है रूट एक सौ इक्कीस। इसमें हमें अपरिमेय जो संख्या नहीं है उसको बताना है। और चलते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस की तरफ। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है दो संख्याओं ए और अठारह का लौसो छत्तीस तथा मौसो दो है तो ए का मान है। दो संख्या ए और अठारह का लौसो छत्तीस तथा मौसो दो है तो ए का मान है। ऑप्शन ए में है दो, ऑप्शन बी में है तीन, ऑप्शन सी में है चार और ऑप्शन डी में है एक। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर बीस की तरफ। क्वेश्चन नंबर बीस कह रहा है यदि पी तथा क्यू दो अभाज्य संख्याएं हैं तो उनका मौसो है। यदि पी तथा क्यू दो अभाज्य संख्या है, यदि पी तथा क्यू दो अभाज्य संख्याएं हैं तो उनका मौसो है।
अब देखते हैं ऑप्शन को। ऑप्शन नंबर ए में कह रहा है दो, ऑप्शन बी में कह रहा है ज़ीरो, ऑप्शन सी में कह रहा है एक या दो और ऑप्शन डी में कह रहा है एक। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर इक्कीस की तरफ। क्वेश्चन नंबर इक्कीस कह रहा है सबसे छोटी अभाज्य और सबसे छोटी भाज्य संख्या का गुणनफल है। सबसे छोटी अभाज्य संख्या और सबसे छोटी भाज्य संख्या का गुणनफल कितना है? तो ऑप्शन को देखते हैं। ऑप्शन ए में है दस, ऑप्शन बी में है छः, ऑप्शन सी में है आठ और ऑप्शन डी में है चार। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर बाईस की तरफ। क्वेश्चन नंबर बाईस कह रहा है निम्न में कौन सी अभाज्य संख्या है? निम्न में कौन सी अभाज्य संख्या है? ऑप्शन नंबर ए में है उनतीस, ऑप्शन बी में है पच्चीस, ऑप्शन सी में है सोलह, ऑप्शन डी में है पंद्रह। बाईस नंबर में पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन अभाज्य संख्या है। इसमें अभाज्य संख्या बताना है जिसका ऑप्शन में दिया है ए नंबर ऑप्शन में दिया है उनतीस, बी में दिया है पच्चीस, सी में दिया है सोलह और सबसे अंतिम ऑप्शन है डी में दिया है पंद्रह। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस की तरफ। तीन दशमलव दो सात दो सात के ऊपर रिकरिंग है तो इसको बताना है यह कौन सी संख्या है। ऑप्शन ए में है एक पूर्णांक, ऑप्शन बी में है एक परिमेय संख्या, ऑप्शन सी में है एक प्राकृतिक संख्या और ऑप्शन डी में है एक अपरिमेय संख्या। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस की तरफ। क्वेश्चन नंबर चौबीस कह रहा है किसी पूर्णांक एम के लिए सम संख्या का रूप है। किसी पूर्णांक एम के लिए सम संख्या का रूप है। ऑप्शन ए में है M plus two, option B में है two M plus one, option C में है टू एम और ऑप्शन डी में है टू एम माइनस वन। चलते हैं क्वेश्चन नंबर पच्चीस की तरफ। क्वेश्चन नंबर पच्चीस में कह रहा है निम्न में से कौन सा अपरिमेय नहीं है? निम्न में से कौन सा अपरिमेय नहीं है? ऑप्शन नंबर है ए में रूट अंडर चौंसठ बटा इक्यासी, ऑप्शन बी है दो रूट तीन, ऑप्शन सी है रूट इक्कीस बटा पैंतीस, ऑप्शन डी है root three into root two. इसका ऑप्शन एक बार और देखते हैं। ऑप्शन नंबर ए में कह रहा है रूट चौंसठ बटा इक्यासी, ऑप्शन बी में कह रहा है दो रूट तीन, ऑप्शन सी में कह रहा है रूट अंडर इक्कीस बटा पैंतीस, ऑप्शन डी में कह रहा है रूट तीन इंटू रूट टू। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है छब्बीस नंबर। क्वेश्चन नंबर छब्बीस कह रहा है निम्नलिखित में किसका दशमलव प्रसार शांत है? निम्नलिखित में किसका दशमलव प्रसार शांत है? अब इसके ऑप्शन को देखते हैं। ऑप्शन नंबर ए कह रहा है तीन बटा आठ, ऑप्शन बी कह रहा है दो बटा पंद्रह, ऑप्शन सी कह रहा है उनतीस बटा तीन सौ तैंतालीस और ऑप्शन डी कह रहा है सत्रह बटा पंद्रह सौ छत्तीस।
अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो है सत्ताईस नंबर। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है छः बटा पंद्रह का दशमलव प्रसार है। छः बटा पंद्रह का दशमलव प्रसार है। ऑप्शन ए में है शांत, ऑप्शन बी में है अशांत, ऑप्शन सी में है आवर्ती और ऑप्शन डी में है इनमें से कोई नहीं। सत्ताईस नंबर फिर से इसको दोहराते हैं, कह रहा है छः बटा पंद्रह का दशमलव प्रसार है। ऑप्शन ए में है शांत, ऑप्शन बी में है अशांत, ऑप्शन सी में है आवर्ती और ऑप्शन नंबर डी में है इनमें से कोई नहीं। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है अट्ठाईस नंबर, जो कह रहा है क्या चार माइनस रूट तीन है। इसमें बताना है कि चार माइनस रूट तीन कौन सी संख्या है। तो ऑप्शन ए में है परिमेय संख्या, ऑप्शन बी में है अपरिमेय संख्या, ऑप्शन सी में है भिन्न संख्या और ऑप्शन डी में है पूर्णांक। यह भी बहुत इजी क्वेश्चन है, इसकी तरह हमने पहला भी पहले भी है, इसकी तरह दो क्वेश्चन हो गया ये। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन उनतीस नंबर का रहा है, निम्नलिखित में कौन अपरिमेय संख्या है। निम्नलिखित में कौन अपरिमेय संख्या है। ऑप्शन नंबर ए में है रूट अंडर छत्तीस बटा चौंसठ, ऑप्शन बी में है रूट अंडर एक बटा इक्यासी, ऑप्शन सी में है रूट अंडर तीन बटा पाँच और ऑप्शन डी में है माइनस नौ बटा रूट अंडर उनचास। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीस के तरफ। क्वेश्चन नंबर तीस कह रहा है निम्नलिखित में कौन सी अभाज्य संख्या है। निम्नलिखित में कौन सी अभाज्य संख्या है। ऑप्शन ए है छः, ऑप्शन बी है नौ, ऑप्शन सी है पंद्रह और ऑप्शन डी है ग्यारह। ऑप्शन नंबर ए में दिया है छः, बी में दिया है नौ, सी में दिया है पंद्रह और डी में दिया है ग्यारह। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर इकतीस की तरफ। क्वेश्चन नंबर इकतीस हम लोगों का है, क्वेश्चन नंबर इकतीस कह रहा है दो परिमेय संख्या के बीच कितनी परिमेय संख्या हो सकती है। ये क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है, ये 2013, 2015 और 2019 में पूछ चुका है। क्वेश्चन को फिर से दोहराते हैं। क्वेश्चन कह रहा है दो परिमेय संख्याओं के बीच कितनी परिमेय संख्या हो सकती है। अब इसके ऑप्शन को देखते हैं। ऑप्शन ए में है एक, ऑप्शन बी में है दो, ऑप्शन सी में है तीन और ऑप्शन डी में है अनंत। ये बहुत महत्व इम्पोर्टेंट प्रश्न है। चलते हैं अगले नंबर क्वेश्चन की तरफ। अगला नंबर क्वेश्चन है बत्तीस नंबर। बत्तीस नंबर क्वेश्चन है ग्यारह बटा पंद्रह का दशमलव प्रसार डैश होता है। ग्यारह बटा पंद्रह का दशमलव प्रसार डैश होता है। ऑप्शन नंबर ए में है शांत, ऑप्शन नंबर बी में है अशांत, ऑप्शन नंबर सी में है ए और बी दोनों और ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन नंबर ए में दिया है शांत, ऑप्शन नंबर बी में दिया है अशांत, ऑप्शन नंबर सी में कर ए और बी दोनों यानी शांत और अशांत दोनों और ऑप्शन डी में है इनमें से कोई नहीं।
चलते हैं अगले नंबर क्वेश्चन की तरफ। अगला नंबर क्वेश्चन है तैंतीस नंबर, निम्नलिखित में कौन अपरिमेय संख्या है? निम्नलिखित में कौन अपरिमेय संख्या है? ऑप्शन नंबर ए है रूट अंडर चौंसठ बटा छत्तीस, ऑप्शन बी है रूट इक्यासी, ऑप्शन सी है रूट पच्चीस और ऑप्शन डी है रूट अंडर उनचास बटा नौ। तैंतीस नंबर क्वेश्चन को फिर से दोहराएंगे। ये क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में कौन अपरिमेय संख्या है? निम्नलिखित में कौन अपरिमेय संख्या है? और ऑप्शन नंबर ए है रूट अंडर चौंसठ बटा छत्तीस, ऑप्शन बी है रूट इक्यासी, ऑप्शन सी है रूट पच्चीस, ऑप्शन डी है रूट उनचास बटा नौ। सॉरी, इसमें रूट जो ऑप्शन नंबर सी है वो root under two point five है, यानी दो दशमलव पाँच। इसमें ऑप्शन नंबर सी है रूट अंडर दो दशमलव पाँच। अब चलते हैं अगले नंबर क्वेश्चन की तरफ। ऑप्शन क्वेश्चन नंबर चौंतीस कह रहा है रूट दो है एक, रूट दो है एक। इसमें रूट दो को बताना है कि क्या है। इसका आंसर हम लोग ऑप्शन के आधार पर मारेंगे। ऑप्शन में कह रहा है ए नंबर में परिमेय संख्या, ऑप्शन बी में कह रहा है अपरिमेय संख्या, ऑप्शन सी में कह रहा है प्राकृत संख्या और ऑप्शन डी में कह रहा है इनमें से कोई नहीं। रूट दो है एक, परिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या, प्राकृत संख्या, इनमें से कोई नहीं। अब हम लोग चलते हैं इस वीडियो के अंतिम क्वेश्चन पैंतीस नंबर पर। अब अंत इस वीडियो का अंतिम क्वेश्चन है। जो भी लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे और वीडियो को लाइक जरूर करेंगे। अब देखते हैं पैंतीस नंबर क्वेश्चन, दो या दो से अधिक अभाज्य संख्या का मौसम है। दो या दो से अधिक अभाज्य संख्याओं का मौसम है। दो या दो से अधिक अभाज्य संख्याओं का मौसम है। ऑप्शन नंबर ए में है एक, ऑप्शन नंबर बी में है दो, ऑप्शन नंबर सी में है तीन और ऑप्शन डी में है इनमें से कोई। फिर से दोहराते हैं प्रश्न को, दो या दो से अधिक अभाज्य संख्याओं का मौसम है। ऑप्शन ए में है एक, ऑप्शन बी में है दो, ऑप्शन सी में है तीन और ऑप्शन डी में है इनमें से कोई नहीं। यह था हम लोग का आज का मैथ के महत्वपूर्ण वस्तुनिष्ठ प्रश्न, जो कि बहुत महत्वपूर्ण है। आप लोग वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।